हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सागर और आप देख रहे हैं All Exams Hub चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं phd admission. जैसा कि आपने थंबनेल पर देख लिया होगा, ये है Dr. Ram Manohar Lohia Avadh University जो कि अयोध्या में है। यहाँ से phd admission स्टार्ट हो रहे हैं सेशन 2022 एंड 23 के लिए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आपको यहाँ पे अप्लाई करना है, किस किस मोड में आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन से मोड में यहाँ पे phd होनी है, किन किन सब्जेक्ट्स में phd होगी, कौन सी किन सब्जेक्ट्स में phd आप जो जो है यूनिवर्सिटी कैंपस से कर पाएंगे और कौन से आप कॉलेजेस से कर पाएंगे, पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे, फ़ीस कितनी है और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि फॉर्म कैसे आपको भरना है। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, यहाँ पर आपको दिख जाएंगे दो मोड में यहाँ पर आप phd कर सकते हैं, full time and part time दोनों में ही यहाँ पर phd आप कर सकते हैं। और यहाँ पर जो phd होने जा रही है इस बार phd ऑर्डिनेंस 2022 के अकॉर्डिंग यहाँ पर होने वाली है, जो कि अमेंड भी होगी साथ में टाइम टू टाइम अगर होती है तो उसके अकॉर्डिंग ही आपका यहाँ पर जो है ये phd का काम चलने वाला है। इसके बाद हम बात करते हैं कि इस बार यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कॉमन एंट्रेंस टेस्ट लिया जाएगा और यहाँ पर आप देख पाएंगे कि पहला जो फेज़ है वो है रिटन टेस्ट और फेज़ बी जो है वो है आपका इंटरव्यू और वाइवा। ओके, इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम। यहाँ पर आगे बढ़ने पर आपको मिलेगा एंट्रेंस टेस्ट में आप देख सकते हैं 50% जो सिलेबस होगा वो आपका research मेथडोलॉजी से होगा, 50% क्वेश्चन आपके रिलेटेड सब्जेक्ट से होने वाले हैं। ओके, और जो लोग 50% स्कोर करेंगे वही लोग जो हैं आगे इंटरव्यू के लिए उन्हें बुलाया जाएगा और 5% का रिलैक्सेशन यहाँ पर S C, S T and O B C और साथ ही डिफरेंटली एबल कैटेगरी को भी दिया जा रहा है। साथ ही ई डब्ल्यू एस कैटेगरी वालों को भी यहाँ पर 5% का रिलैक्सेशन मिलेगा, यानी कि 45% मार्क्स अगर आप लाते हैं तो आपको phd इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है सिलेबस मैंने आपको बता दिया है। सिलेबस के लिए आप इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, आपको और डिटेल में सारी चीज़ें मिल जाएंगी, वरना आप UGC NET का आपका जो सिलेबस है सब्जेक्ट का और research मेथोडोलॉजी का उसको भी आप पढ़ सकते हैं। एलिजिबिलिटी की बात करें, आप जानते हैं कि आपने पीजी किया होना चाहिए, 55% मार्क्स आपके होने चाहिए और अदर कैटेगरीज़ के लिए 5% का रिलैक्सेशन यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। ओके, इसके बाद आगे हम बढ़ते हैं। ऑनलाइन प्रोसीजर के लिए आपको इस वेबसाइट पर विजिट करना होगा, वो वही अभी मैं आपको बाद में बताऊंगा। ईमेल आईडी आपके पास वैलिड होनी चाहिए, आधार मोबाइल नंबर आपका वैलिड होना चाहिए, एक्टिव मोबाइल नंबर होना चाहिए। ये कंडीशंस जो हैं यहाँ पे दी हुई हैं। फोटो आपकी JPEG format में होनी चाहिए, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है 50 के बी मैक्सिमम साइज़, यानी कि 50 के बी से कम ही होनी चाहिए आपकी फ़ोटो, और साथ ही सिग्नेचर भी आपका 50 के बी से कम ही होना चाहिए। फ़ोटो आईडी प्रूफ में आप Aadhaar card, voter ID, licence और पासपोर्ट लगा सकते हैं। और साथ ही EWS वाले EWS certificate लगाएंगे, बाकी जो कैटेगरी सर्टिफिकेट वाले हैं वो आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट भी आपको लगाना होगा S C, S T, O B C और EWS के लिए। फ़ीस आप देख सकते हैं यहाँ पर जनरल, OBC और EWS के लिए आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो INR में यहाँ पे लिखी हुई है, 2000 रुपीज़ फ़ीस है।
और अगर आप लेट फ़ीस के साथ अगर फॉर्म भरते हैं तो वही फ़ीस आपको तीन हज़ार पे करनी होगी। एस सी एस टी के लिए एक हज़ार रुपये की फ़ीस है, अगर लेट फ़ीस आप भरेंगे तो आपको दो हज़ार रुपये यहाँ पे पे करना होगा। ओके, इसके बाद जो है वो यहाँ पर देख देख सकते हैं गाइडलाइंस फॉर एंट्रेंस टेस्ट है। यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है कि एमसीक्यू क्वेश्चन होंगे। सत्तर क्वेश्चन आपके जो हैं यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है the paper set will be comprise of two sections with total seventy questions, one questions of thirty five questions will assess the subject knowledge and other thirty five questions will be related to the research methodology. यानी कि टोटल सत्तर क्वेश्चन आपको करना है, दो घंटे का टाइम है, कोई भी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होने वाली है। ओके, और फिफ्टी परसेंट क्वालिफाइंग मार्क्स है और पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मैंने आपको बताया हुआ है। आ, सिर्फ ब्लैक बॉल पॉइंट पेन का आपको यूज़ करना है एग्जाम में। और आगे बढ़ते हैं, जो अदर इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। सब्जेक्ट्स की बात कर लेते हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट यहाँ पे अवेलेबल हैं। सबसे पहले जो आप यहाँ पे देख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड में subject for PhD in residential campus department. तो यहाँ पर जो ये आप देख रहे हैं ये जो दस जो ये सब्जेक्ट लिखे हुए हैं ये आपको यूनिवर्सिटी में मिल जाएंगे, यानी कि आप यूनिवर्सिटी में कर सकते हैं। यहाँ पे सॉरी दस नहीं, यहाँ पे नौ सब्जेक्ट हैं, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। इसके बाद है subjects in self financing department. Self financing department में भी दस यहाँ पर डिपार्टमेंट दिए हुए हैं। और जो आप एफिलिएटेड कॉलेजेस में जो सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं उनकी लिस्ट यहाँ पे देख सकते हैं। टोटल ट्वेंटी वन सब्जेक्ट्स हैं, जिसमें कि botany, chemistry, zoology, mathematics, physics, commerce, ancient history, economics, education, English, geography, Hindi, medieval history, medical military science, political science, psychology, Sanskrit, sociology, Urdu, law and physical education, ये सभी अवेलेबल हैं। और बाकी सारे सब्जेक्ट आपने यहाँ पे देख ही लिए हैं। Electronics and communication engineering, computer science and engineering, ये सभी सब्जेक्ट अवेलेबल हैं। बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, मोस्टली सब्जेक्ट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जिसमें कि लोग phd करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे यह है कि business management, entrepreneurship and management, applied science and humanities का जो सब्जेक्ट रहेगा, यानी कि जो सिलेबस रहेगा आपके एग्जाम का, वो सेम होगा। और फिजिकल एजुकेशन के लिए आप देख सकते हैं कि this program is under self financing mode, इस पर डबल स्टार लगा हुआ है, ये आपका सेल्फ फाइनेंसिंग जो है डिपार्टमेंट में जो है वो रहने वाला है। और रिजर्वेशन पॉलिसी यहाँ पे दी हुई है, फीस का पूरा डिटेल दिया हुआ है। जो लोग रेगुलर phd करेंगे उनका कोर्स वर्क की फ़ीस पच्चीस हज़ार रुपये है, रजिस्ट्रेशन फ़ीस तीन हज़ार है, पर सेमेस्टर फ़ीस जो है वो पाँच हज़ार है और थीसिस इवेल्युएशन की जो फ़ीस है वो है बीस हज़ार रुपये। इसी तर, इसी तरह से रेगुलर प्रोग्राम्स में पार्ट टाइम अगर आप करते हैं तो यहाँ पर आपकी कोर्स वर्क की जो फ़ीस है वो फिफ्टी थाउजेंड है, रजिस्ट्रेशन फ़ीस टेन थाउजेंड है, पर सेमेस्टर पंद्रह हज़ार रुपये और थीसिस इवेल्युएशन की जो फ़ीस है वो है पच्चीस हज़ार रुपये। ओके, बाकी नीचे अनेक्शर वगैरह दिए हुए हैं, आप ये सब चेक कर सकते हैं खुद से। और ये आप नोटिफिकेशन हमारे Telegram Channel पर देख सकते हैं, वहाँ पर आपको ये सभी नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। और यहाँ पर सबसे अच्छा जो फ़ायदा जिनको मिलने वाला है वो है जे आर एफ और नेट, गेट और सी डबल ई डी कैंडिडेट और teaching एक्सपीरियंस जिनके पास है उनको फिफ्टीन मार्क्स यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके लिए बहुत ही अच्छा जो है ये बेनिफिट यहाँ पे दिया जा रहा है कि यहाँ पर जे आर एफ और नेट वालों को भी पंद्रह मार्क्स यहाँ पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, या आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इंटरव्यू क्राइटेरिया यहाँ पे दिया हुआ है कि किसको कितने मार्क्स किस तरह से दिए जाएंगे। जब आप नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि वैलिड फेलोशिप scholarship वालों को यहाँ पे मैक्सिमम सेवन मार्क्स मिलेंगे। ओके, और यहाँ पर जब आप नीचे विजिट करते हैं इंटरव्यू में आप देख सकते हैं इंटरव्यू सेक्शन के लिए यहाँ पे उन्होंने बोला हुआ है कि J R F NET GATE इन लोगों को पंद्रह मार्क्स दिए जाएंगे और research aptitude and subject knowledge of candidate को भी तीन मार्क्स यहाँ पे दिए जाएंगे। तो टोटल आपके होते हैं थर्टी मार्क्स। ओके, और बाकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नीचे दी हुई है। सेकंड जो इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेन है, पाँच अप्रैल से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं ऑनलाइन। ओके, और last date of completing application form वो है पाँच मई with fees. Okay, last date of completing application form with applicable late fees, late fees के साथ आप दस मई तक अप्लाई कर सकते हैं। और एंट्रेंस एग्जाम आपका चार जून को होगा, रिजल्ट का डिक्लेरेशन आपका बीस जून को होगा। Last date of completing interview and viva ये आपकी डेट है तीस जुलाई तक आपके इंटरव्यू कंप्लीट हो जाएंगे। Declaration of final result for academic year दस जुलाई जो है आपका जो है फाइनल रिजल्ट जो है वो आ जाएगा। I think यहाँ पे गलत छप गया है, ये तीस जुलाई नहीं होगा, ये जून होगा और फिर दस जुलाई तक जो है आपका रिजल्ट आ जाएगा। और कोर्स वर्क का फ़ी डिपोजिशन आपका पंद्रह जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा और last date for course work fees deposition जो है वो है तीस जुलाई। तो ये पूरा कैलेंडर इन्होंने दिया हुआ है, इसको भी आप हमारे Telegram Channel पर देख पाएंगे। अप्लाई करने का मेथड अब मैं आपको बता देता हूँ। अप्लाई करने के लिए आपको इस वेबसाइट पर विजिट करना होगा। पीडीएफ में जो वेबसाइट दी हुई थी, लेकिन अभी ये वेबसाइट ओपन नहीं है, सर्वर इनका काम नहीं कर रहा है, अभी ये फॉर्म स्टार्ट नहीं हुआ है। जैसे ही फॉर्म स्टार्ट होगा मैं आपको वीडियो बना करके अलग से बताऊंगा कि कैसे आपको इसका फॉर्म भरना है। बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप नोटिफिकेशंस देख सकते हैं, कोई इशू आता है तो हमारे Telegram Channel पर विजिट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, यूट्यूब में comment करके पूछ सकते हैं अगर आपको कुछ भी पूछना है। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और इसी तरह की regular teaching non teaching vacancies के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।